बीजेपी अध्यक्षव केंद्रिया ग्रह मंत्री, यूनियन होम मिनिस्टर अमिच शाह अमिच शाह इस वीडियो में मकर संक्रती के मौके पर पतंगबाजी का लुत्व उठाते हुए नजर आ रही हैं। गुजरात की गांधी नगर सीट से सांसद अमिच शाह ने मंगलवार को अहमदाबाद में आयोजित उत्तरायन कार्यक्रम में भाग लिया। मकर संक्रांती पर अपने ग्रह प्रदेश पहुँचे शाह इस दौरान उत्सव के माहौल में काफी रंगे नजर आये। शाह चट खड़े होकर पतंगबाजी का आनंद ले रहे हैं और लोगों को हाथ उठाकर अभिवादन भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। भाजपा के राश्ट्रिय अध्यक्ष शाह के साथ गुजरात बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष जीतु वागानी, कोशाध्यक्ष प्रभाई पतेल, सुरेंद्र काका भी इस अफसर पर उपस्थित थे। बतादे की अमित शाह अमित शाह पर पार्टी की सबसे बड़ी जिम्मेदारी के साथ ही देश के एहम केंद्रिय अग्रह मंत्राले की भी जिम्मेदारी है। वह राजनीतिक मोर्चे पर भी बेहद कर अपने विरोधियों के हमलों का करारा जवाब देते हैं। गंभीर शक्त और बेहद अनुशासित मिजाज वाले शाह सारवजनिक मनोरंजग गतिविधियों में शायद नजर आते हूँ। दिल्ली विधानसभा चुनाव के मद्देनजर भी उनकी व्यस्तता इन दिनों बड़ी हुई है, लेकिन वक्त निकाल कर वह स्पर्व पर अपने घर पहुँचे। CAA के समर्थन में लिखी हुई 50,000 पतंग बाटी। मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने अहमदाबाद के खोकरा में स्थिते कावासिय परिसर में मकान की छट पर CAA के समर्थन का संदेश लिखी पतंग ओराए। उन्होंने कहा, जीवन को भी पतंग की भांती उड़ना च चाहिए। जैसे मुद्दों पर सरकार की आलोचना की। विधानसभा में विपक्ष के नीता परेश धानाणी ने कहा, महंगाई आर्थिक मंदी, बेरोजगारी, महिलाओं के प्रती बढ़ते अपराधाज गुजरात के प्रमुख मुद्दे हैं। रैपिट एक्षन फोर्स आरेफ और राजे रिजर्व पुलिस बल एस रपी एफ की टीमों को भी अहमदाबाद में सडकों पर तैनात किया गया था। वरोदरा में पुलिस ने समवेदनशील इलाकों में फ्लैग मार्च किया।